हेलो असलाम उर्यकूम क्या हाल है आप लोगों के और यहां पर राहिल ने मुझे दिया बहुत जबदा सर्प्राइज मैं जब कराची में ती तो मैंने कहाता राहिल कोई ऐसे मतलब ना हो कि मुझे जहां रहने में convenient ना हो या मुझे ज़रा सा भी कुछ 19-20 होता है तो ज़रा टेंशन रहती है अपने घर की आदत-आदत होती है तो मुझे नहीं पता था राहिल कहा कि बुकिंग करा रहे है ना राहिल ने मुझे कुछ पूछा था कि कहा ये होटल है या कोई है तो मुझे गुसा भी आ रहा था कि किसी भी चीज में involved नहीं करना है कहां जाना है कहां नहीं जाना है कहां रहना है कुछ पी नहीं और ये जब मैं इसलामाबाद उत्री हूँ तो मेरे लिए बहुत बड़ा surprise था कि मुझे यह होता है कि आप जहां रह रहे हैं वो बहुत इंपोर्टन्ट होती है जगा तो बहराल तो माशाला माशाला से इतना जबर्दस होटेल लिया था रही लिया और इतना सोथ समझ के लिया था कि जो कमरे से व्यू आ रहा था हो सारी मार्गरा हिल्स दिख रहीं थी और यह नीचे का पार्ट था यहां पर यह रखा वा था है ज电ा मार्णा ज़तने हैं जो जगा था बड़ा मज़ा था रहीं को शोरू में जो जगा थी वो सिटिंग अरिया बनावा था और इसके बाद यह शरू हो जाता है यहां पर इन्होंने यह रखा अथा और यह राहना था जोवरी ती और यहां पोस बना रहीू दिए कि माम स्टाफ बहुत कोपरेटिव है यह सबसे बड़ी बात है कि स्टाफ बहुत अच्छ है तो खेर जगह इतनी जादा है कि हमें कोई इशू ही नहीं होता है और इतनी सेफ है कि कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है यहां पर माशाला से राइमा जो है वह उपर नीचे कहीं होवर ब अच्छों के लिए भी चीज़े रखी है तो और इताफाक से अभी ज्यादा बच्चे भी नहीं थे इतर तो राइमा के तो बहुत मस्यायम है और यहां पजिन का जो है को गार्डानी के तोड़ा सा बन रहा है अभी कंप्लेट नहीं था कुछ इनो नहीं नहीं करने के बेक पर इतना गार्डन के बनाया है और फ्रेंट पे इनका अलग है वह छोटा है वह इतना ज्यादा बड़ा नहीं लेकिन जो सिटिंग एरिया रखा हुआ है यह बेक पर रखा हुआ है और रायमा के खुशी की कोई इंतहा नहीं है माशालला से बहुत खुश रायमा तो इतने प्यारे माशालला से यहां पर गुलाब के फूल लगी वे होते हैं और हर जगा रूडों पे बारिभ पिला है पिंग है कराची में आप नहीं देखने को मिलता है मैंने राहिल को यह का यहां से मट्टी ले चलेंगे तोड़ी सी यहां के मट्टी में फर्क है लेकिन वो पूरा इंवर्मेंट होना चाहिए उसका यहां पर बारिश है जादा होती है तो ग्रीन डी बे तहाशा है माशाला से मैं तो खेर यह पहले सब इतना देख चुकी थी कि मैं राहिल को कहती थी राहिल क्या मतलसे हो खुब्सूरती देखते हैं थाड़े 5 साल जब मैं रही ह है बहर से और बहुत अच्छा अगर किसी को भी आना हो असलामाबाद और कुछ भी हो तो मैं कमेंट सेक्शन में बताएं मैं जरूर शेयर करूंगे इसकी हर चीज़ यह एफ सेवन में है जेना सुपर के इतम सामने और यह था रूम मतलब राहिल ने हर तरह से सोच समझ के तो वो किया था बलकि यहां पर भी आके दो रूम्स थे राहिल ने मुझे पताया कि इसमें ठहरना है कि इसमें ठहरना है तो मुझे अच्छा लगा कि इतनी इंपॉर्टन्स आपका लाइफ पार्टनर आपको देता है तो बड़ी खुशी होती है तो बस उपर नीचे बहुत रखना चाहिए उननेस भी सड़ाई जगड़े उससा किसी भी चीज़ पर आपका वो हो जाता है यह हर मिया बीवी के बीच में होता है लेकिन में बात ही होती है कि वह आपका कितना खिया लग रहा है यह चीज़ें बड़ी मैटर करती है तो मुझे बड़ा अच्छ लगेगा माशालला माशालला से राहिन ने बहुत चोटी चोटी चीजों का ख्याल रखा और यह था कमरे के बाहर का प्यू जो गार्डन दिख रहा होता है पूरा बैक वाला बहुत जबरदस्ता माशालला से सोबह उठें और आप बाहर देखें तो बहुत अच्छा लग अच्छा लग रहा होता है कि आपका जो लाइफ पार्टर है जो आपका हज्बेंट है या भी वाइफ है वो आपका कितना ख्याल रख रही आपको कितनी एहमियत दे ली क्योंकि आप सब को छोड़ जाड़के उसके पास आते हैं और यह पूरा नाही ने सूट बुक किया मसला यह था कि एक रूम नहीं था और यह था दूसरा रूम में इसके साथ इनों ने डाइनिंग एरिया बनाया वा था और जैसे खाने पीने के लिए जगह और आगे अच्छा खासा जगह खाली थी कि अपना कोई भी समान है या कुछ है तो वह भी रगते हो या मेरे बच् यहां पर इसलिए के कुछ सूप किस हम ने यहां रख दिये थे और यह जो है किछिन एडिया और फोड़ा सा इनों ने इस तरह का बनाया हूँ था कि यहां पर इस तरह से इनों ने यह ड्रेसिंग रखी भी थी या मुझे नहीं पता इसका क्या प्रपस था खैर मुझे जर और अगर आप बहुर से जाना चाहें तो आप बहुर से सीरिया घू पैचा सकते हैं तो खैर किचन के बिवे मुझे जरूत नहीं पड़ई आज है तो ने चाहां एक साzelf कुछ आ जा रहा हूँ नहीं कि नहीं तो रहे नहीं कुछ जरूत नहीं नहीं तो रिलेक्स करो 극्या और ये दूसरा कमरा था जो बच्चों के लिए था और ये मुझे बहुत अच्छा लगा था ये डबल है इसमें सुकून बहुत है सबसे बड़ी बात ये कि मैं रिलैक्स नहीं हूं मुझे अच्छा लगा है यहां पर और कराची में चाहिर सी बात है आपकी एक लाइफ हबर सब कुछ बहुत अच्छा माशाळला से चला है ऐसे ही रखे सुकून से रखे सबको अपने घरों में सुकून खुश्यों से अबाद रखे हर को बुरी नजर से बचाए बड़ी बात है बस बड़ी बात बहुत चीज मैटर करती है और मुझे बहुत खौफ आता है तो बस कुछ अलग बता रही हो लेकिन बस यह वैसे ही नॉर्मल बात है और खेर यह बच्छों का कम रहता है तो कुछ समान लाकर मैंने रख लिया था को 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 बंच वगारा कुछ नहीं पता होता है जब खाना आ रहा होता है तो भूख नहीं लगती है हाला कि मैं यह फ्रिज में यह बात्रूम का गेट था मुझे अलमारिया इसलिए अच्छी लगी कि इस पे इस जादा थी आप अपना समान यहां रख सकते हैं साद़ होटेल में लाइट सी अपको पता है कमी होती है क्योंकि उन्होंने अपने हिसाफ से सेट की थी लेकिन मुझे परसनली हल्की ही पर दाख सया जो आभे का अवसे हैं उस हमें हैं आप यह काँ ड्ता हैं व मुझे बहुत अछी लगी ही यह इसनला बागन में होता है यह पे लोग लकडी का और शीशे का काम बहुत दूबर अभात कर्वाथा हैं मेट जो पहला कर्याँ धो मैं पर्रानी टिक्चर तुर्य में इंशाला आगे जरूर शेयर करूगी तो अभी तो फैन मैंने का मैं यह सब शेयर करूँ जिसको देखने के अच्छा लगता है माशला ज़िए एक ज़्यादा राहील ने किया है हर चीज की और छट से भी आता है बैक का और सबसे बड़ी बात राहील इतने दिन से यह कह कि मैं एक चीज देख रहा था कि मैं ऐसी जगह से लूँ जहां से तुम्हें मारगारा हिल्स नजर आई तो बहुत ज़्यादा वैसा हो रहा था तो तो इतनी बिल्डिंग बन रही है और इतना ज्यादा ग्रीम्री है कि वह चट से भी चुप रहा था लेगन फिर भी जितन कि मुझे बहुत अच्छा रहा है कि सामने सारा जेना सुपर है मार्केट है आप अराम से एजी लिए बलके अपनी मेटिंग की ते यारी करें तो तो बहुत सुपून में हूँ क्योंकि इसलामाबाद में खुद गूमने की बहुत जगा है लेकिन निकलेंगे ऐसा नहीं ब मेटिंग की वदिए से हमें लेकिन मेटिंग रहिल आते हैं तो बोल होगी है। यहां पर फ़्द इतना मजा रहोता है यह फ्रांट वीव है यह डबल कोटे हैं सामने सारा जेना समग जो गूबर हम इसलामाबाद आये हैं या इनन को पता है व्योंगे में एक अच्छा जे जाओंगी जाओंगी और शॉपिंग कर जाओंगी यह सारा पीछे मारगला हिल्स है तो बस इसको देखके इतना इंसाम फ्रेश हुजाता है असलामबाल में तो खिर वैसे ही इतनी ग्री और इतनी बेतरी चीज़ें हैं और राहिल ने इस बात का खिया रखा कि ऐसी जगह ले हम हैं और F7 से जैसे जिम लोगों को पता होगा पता होगा कि हर चीज इतनी कईब है कि कोई मसला ही नहीं है और बस हम खाना आगया था खाना खाया चले इंशालला आपसे अगले व्लॉग में मुलाकात होगी मुझे बताईएगा आप लोग क्या देखना चाते हैं मैं क्या चीज़ें शेयर करूँ मुझे इतना नहीं अन्दाज है जो मुझे समझ आता है या मुझे कुछ पूछ लेता है कामेरिक्शन में मुझे कुछ बताता है तो मैं करती हूँ तो आप लोग भी ज़रूर शेयर कीज़ेगा मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इंशालला आपसे अगले व्लोग में मुलाकात होगी और हाँ यहां का खाना बहुत मज़गा था शेफ बहुत अथ्या है जरूर जरूर जिसको कभी आना हो तो जरूर यहां पनाएं हयात पहले इस नामेंड का चले इंशा आपसे अगले में मुलाकात होती है अल्ला हाफिस